तो नमस्कार, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, अगर आप कोई भी सामान यहाँ पर परचेज करते हैं और वो सामान आपको पसंद नहीं आता है तो आप उसे किस तरीके से रिटर्न कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी कर रखा है तो किस तरीके से आप अपना जो रिफ़ंड है वो वापस ले सकते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन कर लेता हूं, क्योंकि मैं मीशो से शॉपिंग करता हूं। मीशो में हमें काफ़ी सारे जो ऑप्शंस हैं वो मिल जाते हैं, जैसे कि रिवार्ड से लेकर इसी के साथ में कैश ऑन डिलीवरी और रिप्लेसमेंट, इसी के साथ में रिटर्न। अगर आप कोई भी यहाँ पर प्रोडक्ट को परचेज करते हैं और ऐसे में आपको वो प्रोडक्ट यहाँ पर पसंद नहीं आता है तो उसके नीचे आपको ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि रिटर्न का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे कि मैं ये सेट यहाँ पर देख लेता हूँ कोई सी भी, और उसके अंदर आपको डायरेक्ट यहाँ पर रिटर्न का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको पसंद नहीं आता है तब आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि एक्स्ट्रा पंद्रह परसेंट ऑफ है, ठीक है। और आप इस सामान को यहाँ पर परचेज करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डिलीवरी चार्ज है वो यहाँ पर फ्री है, ठीक है। अब ऐसे में ये सेट हमें पसंद आ जाती है और इसकी हम जो पॉलिसी वगैरह है वो हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि रिटर्न देख सकते हैं सात दिन तक और कैश ऑन डिलीवरी है, जैसे कि हम यहाँ से बाय करते हैं। उसके बाद में आपका कौन सा साइज है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। मैं बाय now पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है जैसे कि एड्रेस डिटेल। अगर आपका एड्रेस सही है तो आपको यहाँ पर रहने देना है, नहीं है तो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, ठीक है। उसके बाद में जितनी भी प्राइस वगैरह होंगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, जितने का भी डिस्काउंट होता होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पर आ जाता है पेमेंट मेथड, तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि कैश ऑन डिलीवरी, ठीक है। और आप यहाँ से प्लेस ऑर्डर, ठीक है, आप यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देंगे और जो आपका ऑर्डर है वो यहाँ पर बुक हो जाएगा। ऐसे में यह है जो आपका ऑर्डर है वो यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी यहाँ पर हो चुका है। अपने ऑर्डर की डिटेल चेक करने के लिए आपको यहाँ पर अपने एप्लीकेशन के my order पर जाना है। My order पर जाने के बाद आपका जो भी ऑर्डर होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप उस पर सिंपली क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर सारी डिटेल चेक कर सकते हैं कि वो कब तक आएगा कब तक नहीं आएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सत्ताईस अप्रैल तक, ठीक है। तो सत्ताईस अप्रैल को अगर आपको यहाँ पर मान लेते हैं ऑर्डर मिल जाता है और उसके बाद में आपको यहाँ पर ये ऑर्डर पसंद नहीं आता है तो आपको यहाँ पर यानी कि जब भी आप ऑर्डर लेंगे तो वहाँ पर आप पैसे पे कर देंगे, ठीक है। आप पैसे पे करने के बाद आप ऑर्डर को देखेंगे, अगर आपको लगता है कि हाँ ऑर्डर सही है तब तो आप नहीं वापस करेंगे। अगर आपको लग भी रहा है कि हाँ ये कुछ ठीक नहीं लग रही है ऐसे ही, ठीक है। तब भी अगर आप वापस करना चाहते हैं तब भी आप यहाँ पर वापस कर सकते हैं। आप रिटर्न की रिक्वेस्ट डाल देते हैं, वो अप्रूव्ड हो जाती है तो आपके सामने एक येलो कलर का वहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, पर आपका ऑर्डर यहाँ पर लेने आता है। उसके बाद में जो आपके पैसे हैं वो यहाँ पर वापस आपके bank account में आ जाते हैं अगर आपने ऑनलाइन पेमेंट किया है तब, ठीक है। इसी के साथ में अगर आपने ऑनलाइन पेमेंट नहीं किया है या फिर आपने कोई भी bank account नहीं ऐड कर रखा है तो आपको करना क्या होता है, आपको अपने वॉलेट में जाना है। जो भी एप्लीकेशन चलाते हैं उसमें, जैसे कि मैं मीशो चलाता हूं तो मीशो की आपको वॉलेट में जाना है, वहां पर आपको पैसे देखने को मिल जाते हैं। तो जो भी अगर आपको लग रहा है जो पैसा है वो आपके bank account में आया है कि नहीं आया है तो वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसी के साथ में डाउनलोड यानी कि इनबॉक्स भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर व्यू रिटर्न पर सिंपली क्लिक करते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं। जो प्रोडक्ट है पैकेट वो अप हुआ है और इसी के साथ में 15 अप्रैल है और यहाँ पर जो रिटर्न है वो आपके अकाउंट में upi के द्वारा यानी कि वापस कर दिया गया है। तो आप यहाँ पर सारी डिटेल को चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक रिफंड ले सकते हैं अगर आपने यानी कि कैश ऑन डिलीवरी कर रखा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर रिटर्न ले सकते हैं अगर आपने कैश ऑन डिलीवरी यहाँ पर कर रखा है तब, ठीक है। video अगर आपको अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूँ आपको पिछली वाली video से इसमें ज़्यादा कुछ समझ में आया होगा। अगर आपका फिर भी कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।